हेलो व्यूवर्स, आज हम palak और methi ki dal बनाने जा रहे हैं। ये बहुत ही testy बनती है। इसे हम दो दाल मिला के बनाएंगे। Palak को और methi को हमने अच्छे से धो के काट के रख लिया है। Moong की dal और चने की dal को हमने अच्छे से धो के भिगा दिया था। Tomato को अच्छे से बारीक चॉप्ड कर लिया है। नमक, बारीक कटे हुए लहसुन, अदरक लहसुन का पेस्ट, सूखे मसाले में धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और Garam masala, प्याज, तेल, धनिया पत्ती और ये तड़के के लिए हमने लहसुन, लाल मिर्च, जीरा और सरसों लिया है। अब हम कुकर में दाल डाल देंगे। Moong की dal हमने डाल दी और इसी में हम चने की dal भी डाल देंगे और इसमें हम पानी डाल के और नमक भी डाल देंगे और इसी में हम हल्दी भी डाल देंगे। थोड़ी सी हल्दी डाल दी हमने और इसे हम एक सीटी लगा देंगे। एक बर्तन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो उसमें हम जीरा डाल देंगे। जब जीर, जीरा तड़कने लगेगा तो उसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को हम अच्छे से तलेंगे। उसमें हम कटे हुए लहसुन भी डाल देंगे। प्याज हमारी अच्छे से तल गई है। इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसे भी हम अच्छे से तलेंगे। ये अच्छे से तल गया है। अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें सूखे मसाले डाल देंगे और इसी में हम कटे हुए Tomato भी डाल देंगे। ये अच्छे से तल गया, हमने कटे हुए Tomato भी डाल दिए और इसी में हम नमक भी डाल देंगे। हम इसे हाई फ्लेम में रखे हुए हैं और इसे अच्छे से भूनेंगे। इसका तेल साइड में छूटेगा तो ये हमने methi डाल दिया और इसी में palak भी डाल देंगे। ये साइड में हमारी दाल भी रेडी हो गई है, सीटी हो गई है। Palak इसमें ऊपर पूरी भर गई है। इसे हम ढक्कन लगा देंगे तो palak पूरी नीचे बैठ जाएगी और उसका पानी भी अच्छे से छूट जाता है। ये देखें, अच्छा ज़्यादा पानी इसमें निकला है। इसे हम अच्छे से भून देंगे। इसका तेल सूखने तक इसे अच्छे से भून देंगे ताकि पूरा तेल साइड साइड में आ जाए। ये मसाला तब भुन जाएगा। ये देखें, ये मसाला भुन गया है, पूरा तेल साइड में आ गया, पानी पूरा सूख गया है। इसमें हम दाल डाल देंगे। ये हमने दाल डाल दिया और इसे हम पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि palak और दाल अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखें, ये अच्छे से पक गई है। पाँच मिनट हो गया, palak और दाल अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे हम साइड में रख देंगे और एक बर्तन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे और इसी में हम सरसों और जीरा भी डाल देंगे। जब ये तड़कने लगेंगे तो इसी में हम लहसुन और लाल मिर्च भी डाल देंगे। इसे हम तलेंगे, लहसुन का कलर चेंज होगा तब इसमें हम लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च मिर्च पाउडर भी डाल देंगे और ये रेडी हो गई। हम इसमें तड़का डाल देंगे और ये दाल हमारी रेडी हो गई। इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे और इसे एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। ये दाल हमारी बहुत अच्छी बनी है और आप भी इसे बनाएं और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट्स करके बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी।